महात्बा गांधी के लिए सबसे बड़ी समस्या में से एक अमेडकर भी थे अंग्रेज तु छही थे, उनसे बड़ी समस्या यह एक यार अंग्रेजों को बेजो ना समाज क्यों बदल रहे हैं अच्छी खासी प्रसिद्धियन को मिल चुके थी, बाहत्बा गांधी के लिए सबसे बड़ी समस्या में से एक अमेडकर भी थे अंग्रेज तु छही थे, उनसे बड़ी समस्या यह एक यार अंग्रेजों को बेजो ना समाज क्यों बदल रहे हूँ और हम बेट कर साफ साफ कहा रहे हैं थे, कि अगर मुझे अपने हित और देश के हित में सुनना हो तो देश का हित नमबर एक पे है पर यदि मुझे दलितों के हित और देश के हित में सुनना हो तो मैं दलितों के हित को प्रासमिक्ता पे रखूंगा क्योंकि अगर अंग्रेज चले गए ऐसे ही तो यहां के सवर्ण हमें छोड़ेंगे नहीं और दलितों की पराधीनता अंग्रेजों के आने से पहले ज्यादा थी अंग्रेजों की उपस्तिती के समय कम पराधीनता थी अपो गुस्तत वाता है वो अंग्रेजों के गई बार कि एक ऐसा अदमी था लेकिन आप तर्क सुनेंगे तो डंग रह जाएंगे तर्क अच्छे हैं और मज़ेगी बात है कि भारत की सम्विधान सभा में अंबेडिकर जितनी पढ़ाई पूरी सम्विधान सभा में एक भी में मेंबर नहीं कर रखी थी कि अब एक BN Rao थे जो एडवाईजर थे उनके पास ठीक शक पढ़ाई थी उन्हें छोड़ दें बागे सब मिट्टी के पेंदे टाइप के थे प्यादे थे उनके साब में पढ़ाई लिखाई का जो लेवल अंबेडगर था आपका है वो किसी का नहीं तो कुछ लोग मेरे देश है कि सवर्ण मान सकता है कि कुछ लोग अंबेडगर को देश दोही घुशित करना चाहते ह इन ही कथनों से कि दलित प्रश्ण और देश के प्रश्ण में दलितों को प्राश्मिक्ता दोंगा तो बुरा मन जाते हैं और उनी से आप पूछो कि अगर हिंदू का प्रश्ण हो और देश का प्रश्ण हो किसी प्राश्मिक्ता दोगे तो हिंदू हिंदूस्थान है मैं तो अम्बेडकर उस समय पारफुल हो चुके थी और अम्बेडकर को मैं तो बड़ा सलाम करता हूँ इस सेंस में आम तोर पर वंचित वर्ग में जब कोई पढ़ लिख लेता है अपने वर्ग से कन्नी काट लेता है डिजर्वेशन का सबसे बड़ा दुख ये है डिजर्वेशन का सुख ये है कि वंचित वर्गों के लोग आने लगे हैं सत्ता में और जैसी एक गाउं से एक बच्चा गलिद बच्चा आईस बनता है पूरा गाउं आईस बन जाता है आरक्षन के वितिये लब केवल उस विट्टी को मिलते हैं जिसको आरक्षन मिला है पर सामाजिक राजियतिक लब पूरे गाउं पूरे कुनमे पूरे कस्वे पूरे शेहर को मिलते है कि हमारे गाओं का चंदू आईस बना है और चंदू वर्ग में मान लेजिए ऐसी एस्टी में आता है उस दलित जाती के उस गाओं के और आसपास के सो गाओं के सम व्यक्तियों के पास कॉंफिडेंस आयाता है कोछ बिगड़ा चंदू को फोन लगा दिये चंदू ए चंदू बिटवा देखी जरा अब पॉलिस वाल नरो का लाइसे करें रूको बात करवाते हैं अब गाड़ी कैसे बिले जो कोई बात भी हैं कुछ निवाल नहीं है अर्थिक फायदा नहीं है तो सामाजिक राजनीतिक संतली करन का मामला है उसमें उसों देखना है और हम बीट करने आजकल क्या होता है कि जो बच्छा I.E.S. बनता है सबसे पहले कोशिश करता है कि उसकी जाती किसी को पताना लगे कि वो रिजर्वेशन में है और बहुत सारे लोग S.E.S.T. या O.B.C. से रिजर्वेशन का लाब लेकर I.E.S. बनते हैं तो कोशिश करते हैं कि शादी से सवन समाग में हो क्योंकि I.E.S. खुद एक जाती है उस जाती में शादी कहीं भी हो सकती है महाजाती प्रधा बीच में नहीं आती है एसी I.E.S. बेख जाती है जो I.E.S. से नीचे ही जाती है लेकिन ठीक ठाक जाती है वह भी अपने अपने ठीक ठाक जाती है जैसे I.E.S. पती I.E.S. पत्नी को सब्सक्राइब है जो लोग कोई बात नहीं ठीक है इस तरह इससे इसे मैणेज करते है क्योंकि IPS नीची जाती है, IES थोड़ी उची जाती है, और IERS और बागे साथ बहुत ही नीची जाती है, और उसमें जो ग्रुप भी हैं वो तो शूद्र टाइप के माने जाएंगे, यह तो बहुत ही नीचे गिड़ोगा, बेशक UPSC दिस सफल सादी उपर यह तो बहुत ही न पढ़ने लिखने के बाद भी, चाहते तो वो भी एक शांदर जिन्दगी जी सकते थे, उनको मिली रही थी भाई, वो PCS Office रहते बढ़ोदा में, मजाग ठोड़ना है, नागपूर में शायद, और जब नागपूर में वो सिविल सिवक बनकर आए, फेलोशिप नहीं से मिल शागरापन के कभी आत्मकता पढ़ें, मैं कैसे बना, हिंदी अनुआद उसका ये है, उसमें प्रसंग है कि नागपूर में रहना है उनको क्योंकि वो ऑफिसर है, उनको अपने रहने के लिए कमरा चाहिए, ये घर चाहिए, ढून रहे हैं पूरे शेहर में, कमरा ही नहीं मिल रहा है, लोग पहले पूछते ही, जाती कौन सी है, वो बताते हैं कि मार जाती का हूँ, तो भी कमरा नहीं है, हमारे पास, हम किसी दलिप को कमरा देंगे ही नहीं अपना, ये 1920-30 के दौरान नागपूर शेहर की बात है, फिर हो कहारे कि कई कमरे खारिज होते गए, होते तो वहां मालिक ने पूछा ही नहीं कौन सी जाती क्यों, इन्होंने बताया भी नहीं, पिटेंगे, उससे पूछा नहीं, उन्हें बताया नहीं, कमरा मिल गया, रहने लग गया, और फिर वो रहते हैं कि एक दिन अचानक सुबह उठा तो बहुत शोर मचा हुआ था, मुझ और वो भीड मेरा कतल करने के लिए आई थी, और उसके बाद कुछ दोस्तों की मदद से पता नहीं पीछे के दरवाजे से कहां से किसी तरह से उनकी जान बचाके भगाया गया हुआ उनको, इस जोर से वो गुल रजी, यह उसी देश की बाद चल रही है, सारे जहां से अच अब हुआ नहीं था मतलब, होने बाराच, अभी नहीं हुआ थी, तो उस देश की बात है, और जो स्कूल में पढ़ते थे तो स्कूल में पढ़ते इसलिए थे कि उनके पिता सरकारी नौकरी में थे, तो थोड़ा सा ठीक सितिया थी उनकी, इसे स्कूल में अड़िशन मिल पूरे स्कूल में एक जलिद बच्चा था बस, बाकि बाकी जॅब सवन बच्चे थे अब को हैंडल करें już पानी पिनी जागा पानी को छू जैगा पानी पवित्र हो जता है उसमें हीलियम ऐै जाता है होईटोउन की जुगा उसके बादely जैसे दर्षा छूभएगा तो एक व्यवस्था थी कि पानी पीने की एक जगा सी सबके लिए एक अलग से मटका सा मेडिकर के लिए अलग से रखते हैं दूर उनको वहीं पीना है और मटकें को हाथ नहीं लगाना है अब कभी-कभी क्या हुआ कई वार ऐसा हुआ कि जो आदमी पानी की विवस्था करने के लिए तैनात था वो छुटी पे चला गया एक दिन दो दिना है अब इसको प्यास लग रही है बागी बच्चों को पास पानी पीने को नहीं है कई ऐसे दिन गुखारे स्कूल में जब उनको पीने को पानी मिलता ही नहीं चाहिए जेतना ऐसे बनती है यह सब जहलने के बाद बनती है